हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मेरा नाम है अकरम और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे solar power के बारे में। दोस्तों, सौर ऊर्जा का लाभ उठाने के लिए काफ़ी जगहों पर सोलर पैनल जो है लगाए जा रहे हैं। सोलर पैनल के द्वारा सूर्य की किरणों से बिजली बनाई जाती है। मौजूदा समय में इसका इस्तेमाल काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है क्योंकि ये काफ़ी लाभदायक है। सरकार द्वारा भी लोगों को इसके प्रति जागरूक किया जा रहा है। यहाँ तक कि सोलर पैनल लगाने के लिए लोगों को सरकार की ओर से सब्सिडी भी दी जाती है, लेकिन ये हमारे लिए नुकसानदायक भी हो सकता है। आज हम जानेंगे कि हमें सोलर लगाना चाहिए या नहीं, और ये भी मैं आपको बताऊंगा कि आपको सोलर सिस्टम से कितना फ़ायदा होगा। दोस्तों, शुरुआती समय में सोलर पैनल लगाना काफ़ी महंगा हो सकता है। पहली बार में solar panel, inverter, wiring, battery और इंस्टॉलेशन का पैसा एक साथ लगता है, जो कि काफ़ी लंबा चौड़ा जो है यहाँ पे खर्चा करना पड़ता है। मौजूदा समय में अधिक लागत के बावजूद इसकी बढ़ोतरी हो रही है। ये इस हिसाब से माना जा रहा है कि आने वाले समय में इसकी कीमत और भी कम हो सकती है, लेकिन फ़िलहाल हम आज के भाव से जानेंगे कि सोलर से फ़ायदा होगा या नहीं। दोस्तों, मान लो कि आप एक किलोवाट सोलर लगाओगे। एक किलोवाट का सोलर जो पैनल गर्मियों के दिनों में प्रतिदिन लगभग चार से पाँच यूनिट जो है बिजली पैदा करता है, जो कि एक साल में लगभग 1200 से 1600 यूनिट बिजली प्राप्त होती है। जो कि अगर price की अगर मैं बात करूं कि एक यूनिट की जो price अगर मेरे अहमदाबाद की अगर मैं बात करूं, मेरे घर में जो यूनिट जो है वपराता है, मतलब एक यूनिट का लगभग नौ रुपये जो यहाँ पे खर्चा आता है, जो बिल के हिसाब से आता है वो मैंने आपको बताया। ओके, तो लगभग यहाँ पे अगर समझे तो साल में आपको जो फ़ायदा होगा दस हज़ार आठ सौ से लेकर चौदह हज़ार चार सौ तक। ओके, मतलब नौ से दस साल में आपका एक लाख वापस आएगा बिजली बिल सेविंग के रूप में। एक किलोवाट सोलर पैनल में आप लगभग हज़ार वाट, वन किलोवाट का लोड चला सकते हो, जिसमें बहुत सारे मतलब जो इक्विपमेंट है वो शामिल है। Ceiling fan, tubelight, mobile charging, laptop charging, set top box, wifi, TV, cooler, washing machine, refrigerator, toaster, juice mixer, music box, laser printer. तो ये सब एक साथ तो नहीं चलेगा, लेकिन टोटल हज़ार वाट तक साथ में चला सकते हो। जैसे मान लो कि अगर आप चार सीलिंग फ़ैन साठ वाट की अगर आप चलाते हो तो 240 वाट हुआ। एक टीवी 100 वाट का चलाते हो 100 वाट, चार ट्यूबलाइट अगर आप चलाते हो 20 वाट का तो लगभग 80 वाट हुआ। और यहाँ पे कूलर जो कि लगभग 200 वाट में चलता है, और यहाँ पे मोबाइल चार्जिंग का अगर आप इस्तेमाल करते हो तो लगभग 80 वाट जो है यहाँ पे चलता है। रेफ्रिजरेटर की अगर मैं बात करूँ तो 200 वाट चलता है, तो टोटल यहाँ पे हो जाता है 900 वाट। और अगर आप एसी चलाना चाहते हो तो एसी के लिए 3 किलो वाट से 5 किलो वाट सोलर सिस्टम लगाना होगा, जो कि 5 लाख ऊपर का खर्चा आएगा। आपको एक किलो वाट जो सोलर सिस्टम होगा लगभग पंचहत्तर हज़ार से करीब करीब एक लाख में जो है यहाँ पे आपको पड़ेगा एक किलोवाट, जिसमें आपको जो है एसी आपका जो है नहीं चलेगा। ओके, एक किलोवाट सोलर पैनल प्रतिदिन जैसे कि मैंने आपको बताया कि चार से पाँच यूनिट जो है बिजली पैदा कर सकता है। मतलब यूँ समझो कि आप छत्तीस से पिस्तालीस का फ़ायदा होगा पर डे के हिसाब से। एक लाख ऊपर खर्चा करने पर महीने हज़ार से लेकर तेरह सौ पचास रुपये तक का जो है यहाँ पे आपको बचत मिलेगी एक लाख के ऊपर। ओके, मगर अगर बारिश के मौसम में ये संभव नहीं है, बादल और बरसात के दिनों में भी सौर ऊर्जा इकट्ठा की जा सकती है, लेकिन इसकी क्षमता कम हो जाती है। रात के दौरान सौर ऊर्जा इकट्ठा नहीं की जा सकती। बड़े सिस्टम भी रात में वो सौर ऊर्जा इकट्ठा नहीं कर सकते, इसलिए गर्मी के मौसम में इसका इस्तेमाल बहुत अच्छे से किया जाता है, लेकिन बरसात में इसके द्वारा बिजली बनाने में कठिनाई होती है। और सोलर सिस्टम बहुत अधिक जगहों का उपयोग करता है। सौर ऊर्जा, सौर पैनल का सेटअप भारी है और छत पर बहुत अधिक जगह की आवश्यकता होती है। सौर ऊर्जा प्रणालियों से जुड़ा प्रदूषण अन्य ऊर्जा स्रोत की तुलना में कम होती है, लेकिन फिर भी सौर प्रणालियों के निर्माण के दौरान कुछ जहरीले और खतरनाक उत्पादों का उपयोग होता है जो पर्यावरण को प्रभावित कर सकता है। ये उत्पादक अप्रत्यक्ष इनडायरेक्टली रूप से पर्यावरण को नुकसान पहुंचा सकते हैं। सोलर पैनल लगाते समय हमें हमेशा सावधानी बरतनी चाहिए। सोलर पैनल आमतौर पर घर की छत पर लगाई जाती है, जहां उन्हें धूप के साथ साथ तेज हवाओं और रेत का सामना करना पड़ता है। आंधी और तूफान भी सोलर पैनल को नुकसान पहुंचा सकते हैं, इसलिए हमें इनकी देखभाल में विशेष ध्यान देना होता है। सोलर पैनल लगाते समय हमें उनकी मजबूती और मरम्मत पर ध्यान देना पड़ता है, नहीं तो बहुत भारी नुकसान का सामना पड़ सकता है। रात में सौर ऊर्जा नहीं होती, इसलिए एक बड़े बैटरी बैंक की आवश्यकता होती है जो काफ़ी महंगी पड़ती है। तीस से सत्तर हज़ार का खर्चा जो लगभग चार से पाँच साल बाद ख़राब भी हो सकता है, वो भी आपके अलग से खर्चा होगा। मतलब एक बैटरी ख़रीदने पर जाए तो तीन साल तक फ्री बिजली नहीं मिलेगा, वो एक बड़ा नुकसान। अगर सोलर में गर्मी के मौसम में शॉर्ट सर्किट का भी खतरा होता है, जिससे आग भी लग सकती है, उससे भारी भरकम नुकसान उठाना पड़ेगा। सोलर सिस्टम पक्षियों के लिए भी हानिकारक है। सोलर पैनल के किरणें प्रति वर्ष लगभग छः हज़ार पक्षियों को जिंदा भूनकर मारने के लिए भी जिम्मेदार है। हालांकि काफ़ी तेज़ी से इसका ट्रेंड बढ़ रहा है, काफ़ी एडवर्टाइजिंग के वजह से भी काफ़ी लोगों को जो है बताया जा रहा है कि भाई सोलर लगा लो, इससे काफ़ी फ़ायदा होगा। और यहाँ पे सोलर की अगर मैं बात करूँ तो सोलर पैनल के लिए आपको रेगुलर सफाई करनी पड़ती है एंड कुछ सालों में बिजली पैदा करने में भी कमी आ जाती है। सोलर सिस्टम री इंस्टॉल का खर्चा भी काफ़ी ज़्यादा है। शॉर्ट सर्किट से अलग आग की आग लग सकती है, तूफान आने से आ, आ, जान हानि नुकसान भी हो सकता है। इसलिए मेरी राय है आप कमाना सीखो, आपकी इनकम बढ़ाओ, आपको हर चीज़ सस्ती लगेगी। एक लाख से आप आराम से 200 से ज़्यादा इनकम कर सकते हो रोज़ का।
छः हज़ार महीने का बहुत ईजी है, बिजनेस करो। और और हाँ, एक बात तो बताना भूल ही गया कि मैं जल्द ही एक बिज़नेस आइडिया वाली यूट्यूब चैनल पे जो है यूट्यूब चैनल भी ओपन कर रहा हूँ, जो कि डिस्क्रिप्शन पे आपको उसका लिंक मिल जाएगा। उसे आप सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को इनेबल कर दीजिए, ताकि जो है आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन भी आपको सबसे पहले मिल सके। और जैसे कि मैंने आपको बताया, सोलर पैनल लगाना चाहिए या नहीं, तो वो डिपेंड है कि आप एक लाख में कितना कमा सकते हो। क्या आपकी क्षमता है कि एक लाख में आप पचास, साठ या सौ, दो सौ रुपये अगर आप कमा सकते हो तो आपको जो है सोलर पैनल लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आने वाले दिनों में स्टार्टिंग में तो आपको जो है यहाँ पे फ़ायदा देखने को मिलेगा एक दो साल या तीन साल, लेकिन धीरे धीरे जो है आपको काफ़ी खर्चा आने के बाद अगर आप उसे मल्टीप्लाई करके देखोगे तो आपका जो है नुकसान होगा। तो इससे अच्छा है आप एक लाख रुपए में अगर इनकम कर सकते हो कहीं से सौ दो सौ दिन का, तो वो काफ़ी बेहतर रहेगा। ऐसा नहीं है कि सोलर पैनल से बिल्कुल भी फ़ायदा नहीं है, फ़ायदा है, लेकिन अगर आपकी बिजली की खपत काफ़ी ज़्यादा है, आपको काफ़ी बड़ा सिस्टम अगर आपको लगाना है, मान लो अगर आपको एसी चलाना है, दो एसी चलाना है, फाइव किलो वाट का अगर आपको लगाना है, जिसमें पाँच लाख का खर्चा होगा और एसी आपको दिन रात चलाना है, तो ऐसे में सोलर पैनल आपका फ़ायदा हो सकता है। लेकिन अगर आपका खर्चा कम आता है, बिल कम आता है, हज़ार रुपये, छः सौ रुपये, सात सौ रुपये, तो ऐसे में एक लाख रुपये या डेढ़ लाख रुपये का खर्चा भी हो जाता है, तो वो खर्चा करने की मुझे नहीं लगता है कि ज़रूरत है। तो आप बताइए आपकी क्या राय है इसके बारे में, तो नीचे कमेंट करके आप मुझे ज़रूर बताना। फटाफट से वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल में पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके इनेबल कर देना। मिलते हैं अगले इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर।